नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर तो आज हम बात करेंगे डियलेट एक्जाम 2022 लेटेश्ट अपडेट के बारे में तो आज हमारी तारीक हो चुकी है 18 मार्च 2022 की बड़ी अपडेट में सबसे पहले बात करेंगे आज की ब्रेकिंग द लिए और इसी को लेकर एक बड़ी खुशक भी हम आपके सामने रखेंगे आप यहां पर देख सकते हैं कि बेसिक सिचकों की भरती जल्द होगी जी आँ दोस्तों 17,000 से अधिक सिचकों की भरती प्रस्तावीत है और आपको बताती है इस भरती में जो उपद है 17,000 से आने वाले समय में तो यह बड़ी अपडेट है जो कि हम आपके सामे रख रहे हैं एक और बड़ी अपडेट केंदरी विद्ध्यालेव इपको फूलपूर प्रयागराज में एक अपडेट आती है यहां पर दोस्तों कुछ पद खाली है देकि कॉंट्रेक्ट बेस पर नौ होना कंफर्म हो चुका है तो परिच्छा की तैयारी में लग जाईए बस होली बीटते ही आप लोग पढ़ाई में लग जाईएगा समय कम है गलती से भी आप फिल नहीं होना है एक इंपोर्टेंट बात यह है ना कोरोना के मामले जरा देख लीजे हमारे देश में दोस्तो बीस लाग से जादा मामले 24 गंटे के अंदर आए जर्मनी में दो लग 96,000 से जादा मामले फ्रांस में एक लाग से दिक मामले ठीक है हमारे देश में दोस्तों करोना के मामले बढ़ चुके थे इसलिए इस समय केसे कम है लेकिन जब चौती लहर आईगी न तो हो सकता है उस दोस्तों आपके प्रमोट के आथार बन सकते हैं लेकिन प्रमोट का फायदा सिर्फ उन बच्चों को मिलता है जिन बच्चों की कोई बैक नहीं होती तो इस बात को जरा ध्यान रगना है कि आप गलती से भी फेल नहीं होना है जब भी आपका रिजल्ट डाउन्डोड हो र फिर बढ़ियां है अगर बैक क्लियर नहीं तो बैक परिच्चा के आपको तयारी करनी पड़ेगी तो मुबाइल में कैसे डाउन्डोड करें रिजल्ट तो देखे दोस्तों इसले अपने कमेंट बॉक्स डिस्क्रिप्सिर बॉक्स में लिंक दिया है जहां से आप लोग ड प्रत्य वेदर करके मौका मिल जाता है लेकिन यह आप अंति मौसर समझ कर आपको पेपर देना है ताकि बैक आपके खारालेस में इस बार क्लियर हो जाए तो यहां पर आप दोस्तों में जैसे भी विग्यप्ति दिखाई कि केंद्री विद्ध्याले में निकली सम्विदा आधारी सिच्छक बरती है एक और दोस्तों बड़ी कारवाई की गई है टीटी प्रकड को लेकर डी आई उयस को निलंबित कर दिया गया यह अपडेट दोस्तों मारी आजमगड से तो देखे नए नए अपडेट निकल कर आ रही है बाकि दोस्तों जो भी अपडेट आती अपडेट हम आप तक पहुचाते रहेंगे देखे कोई भी खबर छूटेग नहीं आपसे तो यहाँ पर देख सकते हैं सिच्छक पातरता परिचा टीटी की सुचिता भंग करने के मामले को लेकर सासन ने बड़ी कारवाई किये इस मामले को लेकर जिला एजिकाली के संसु की डूटी यह अपडेट सिधार्थ नगर से निकल कर आ रही है यूपी बोड की परिच्छा में कच निरिच्छक की डूटी ऑनलाइन लगाई जाएगी नकल भीन बोड परिच्छक लिए इस बार 2000 से दिख सिच्छिकों को कच निरिच्छक बनाया जाएगा परिच्छा की विभागी तैयारिया पूरी हो चुकी हैं तो देखे दोस्त अगर हमारा यूपी बोड का पेपर 24 मार्चे से सुरू ना होता तो हमारा जो डियलट का एक्जामत उसको मार्च में ही करा लिए जाता आपके मन में सवाल होगा कि अभी तक तो यह हो रहा था कि जैसे ही चुन करना पड़ा है कि यूपी बोड का पेपर 12 अप्रेल को समाप्ट हो जाएगा ठीक है चौपी समार से लेके 12 अप्रेल तक उसके बाद 15 अप्रेल के बाद हमारी परिच्छा की तारीख आ जाएगी जहां पर डियलट सभी समेश्टर के एक्जामों को याद रखिए चाहे आ इदान सभा चुनाओ के दोरां CM पर अपत्ति जनक टिपड़ी करने वाले साय का ध्यापक पर केस हो गया है तो भाईया ठीक है आप जब आपको नौकरी मिल जाए अगर आप सरकारी टीचर है तो सरकार की खिलाप मत जाईए ठीक है अगर आप प्राइवेट टीचर हो तो सब धरना दे रहे हैं अमनुक सरकार के खिलाप कि हमारा पेपर हो रिजल्ट ठीक से आए और यूपीटेट का रिजल्ट को लेकर भी दोस्तों काफी जादा बवाल हुआ अभी आप देखेगा जब फाइनल आंसर की आएगी ना जब नंबर नहीं बढ़ा जाएगा तब द इसने बड़ एकजाम का जो कोश्चन पेपर है वो पुराने कोश्चन पेपर से रिप्रीट हो जाए मतलब नबबे से ज्यादा कोश्चन रिप्रीट होना मतलब दोस्तों आप समझ सकते हैं ये कोई इतिफाक नहीं है कुछ लोगों कुछ उनिंदा लोगों को हो सकता है कि पहले से ये पता रहा हो कि भाई ये 2017 वाला पेपर पढ़ लो काम हो जाएगा तो उनका तो अच्छा खाता फैदा हो गया होगा बाकी जो बच्चे महनस से गया होंगे वो सकता है कि उनके नमबर आ रहोंगे लेकिन उतने अच्छे नमबर दी होंगे कल को 268 की बेसिस पर नौकरी कर दी जाए कि जो टेट में ज्यादा नमबर पाएगा उसको नौकरी मिलेगी तो पाता है ये सोचिए बाकी बच्चों का क्या होगा तो फिलाल अभी टेंसल नहीं की कोई जरूरत नहीं है बाकी जो भी अपडेट निकल कर आएगी देखिए अपडेट हम आप तक लगातार पुंचाते रहेंगे ठीक है तो परिच्छा की तैयारी में आप लोग गाइस लगे रहिएगा कुछ और बाते दोस्तों वीडियो क भरती तो आने वाली तो क्या आपको मौका मिल पाएगा देखे दोस्तों वैकेंसी आने में समय लग जाता है ठीक है तो फिलाल एक बात यह मान के चली के अभी सीटेट जुलाई को जो हमारा पेपर होगा तो उसका रिजल्ट आने के बाद ही हमारी भरती का नोटिफिकेश इसको लेकर धरना होना तह है तो समय लगेगा तो फिलाल अभी आपको परिसान नहीं होना और उम्मीद करेंगे कि हमारे सच्छा मंत्री जी बदल जाएंगे क्योंकि वो अपनी ही सीट नहीं बचा पा है उसका रीजन तर नौकरी ना देना जी यहां दोस्तों जब इतनी साल तक नौकरी रहेगी कभी दो साल तक यह सब मैटर है बाखी जो भी देखिए अपडेट निकल कर आगे अपडेट हम आफ तक पहुचाते रहेंगे परिच्छा की तयारी में लगे रहे है डीलेड में देखिए प्रसंट समिस्टर में जो दिक्कत होगी न संसक्रत में हो पर आउट आप स्लेबस भी हो सकता है यह मस सुचेगा कि स्लेबस से कोश्चन आगा कुश कोश्चन आउट आप स्लेबस हो जाते हैं इस बात का आपको विसे ध्यान रखना है बाकि देखिए जो भी अपडेट निकल कराएगे अपडेट हम आप तक पहुचाते रहेंगे चलिए गोली है मस्ती करिए फिर मिलते हैं श्ठेकनेक्टेड है बना इस देखिए